Hello students, myself Bhagwat Singh Udawat. Today I am going to discuss the advanced paper of the IIT-JEE. Uh, that is the second paper जिसमें अपन फिजिक्स को डिस्कस करेंगे और उसमें भी डिस्कस करेंगे अपन सेकेंड पेपर के इलेवेंथ के पेपर जो पोर्शन है उसको। बेसिकली पेपर था पूरा बैलेंस था, हालाँकि ट्वेल्थ के क्वेश्चन का वेटेज ज़्यादा था। जैसे जो ये सेकंड पेपर है उसके अंदर फाइव या सिक्स क्वेश्चन ऐसे हैं जो इलेवेंथ के, बाकी टेन या टेन के आसपास है, टेन इलेवन जो क्वेश्चन है वो ट्वेल्थ के हैं। बट एनीवे इलेवेंथ के क्वेश्चन थोड़े इजी आए थे यदि अपन उसको ध्यान से करें तो। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है इलेवेंथ का, a particle of mass one K G is subjected to a force which depends on the position. तो क्वेश्चन में दे रखा कि फोर्स जो है वो एक्स और वाई जे में, फोर्स को देखकर अपन को पता चलता है it is the central force, so force will be the central with K is constant, time t, particle position, initial position यहाँ है and its velocity v is given, मतलब t equal to zero पर आपको position and velocity both is given, and vx and vi denote the x and y component of the particle velocity respectively. Ignore gravity. When z is equal to 0.5 meter, the value of x vy minus v vx is. ये बोलना चाह रहा है कि जब ये फोर्स एक्ट कर रहा है उस केस के अंदर जो पार्टिकल की पोजीशन जो है वो zero point zero five Z coordinate है, एक्स और वाई कोई जनरल पॉइंट है बिकॉज एक्स और वाई यहाँ पर आपको गिवन है। तो इस केस के अंदर आपको फाइंड करना है कि आ, इसका वैल्यू कितना रहेगा। नाउ देखो ये फोर्स जो है वो सेंट्रल फोर्स है और जब सेंट्रल फोर्स रहता है तो एंगुलर मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व। तो अपन एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन का यूज करेंगे। अच्छा, आपके क्वेश्चन ये आ सकता है कि आपको एंगुलर मोमेंटम ही माइंड में क्यों आया, बिकॉज ये जो वेलोसिटी उनका जो प्रोडक्ट होता है वो एंगुलर मोमेंटम से ही इजीली होता है। So torque is zero because central force, so we can say that initial angular momentum is equal to final angular momentum. Now angular momentum का फॉर्मूला क्या होता है, यदि वेक्टर के टर्म में लिखे तो m r cross v। तो अपन वेक्टर के टर्म में लिख रहे हैं इसको I J K। Initial R, initial R ये गिवन है आपको one by root two, that is root two zero, and velocity is minus root two, that is root two, and that is two pi. That is, that is initial angular momentum. Now final, देखो मास तो दोनों साइड कट जाएगा इसलिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है। नाउ वापस यहाँ पर लिखते हैं आई जे के। पोजीशन, पोजीशन की बात की जाए तो ये एक्स वाई और जेड का वैल्यू आपको गिवन है, that is zero point five, point zero five.
Next velocity that is V X V Y, और ये जो वेलोसिटी है वो टू बटा फाइव ही रहेगी, बिकॉज जो फोर्स लग रहा है वो सिर्फ एक्स और वाई में लग रहा है, so that velocity of Z direction will not change. तो ये अपना इक्वेशन बन गई। जब आप इसको सॉल्व करोगे, आई के आई के को साथ कंपैरिजन करोगे, जे को जे के साथ और के को के के साथ, तो अपने पास इसका वैल्यू आ जाएगा X V Y minus Y V X is equal to three. Okay, तो ये इसका सॉल्यूशन हो गया। नेक्स्ट चलते हैं। ये ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, ये भी ट्वेल्थ का है, ये भी ट्वेल्थ, सॉरी हाँ ये ट्वेल्थ का तो नहीं है, बट ये आ, अपना दोनों कंबाइंड है इलेवंथ ट्वेल्थ का, तो मैं इसको इलेवंथ में कर रहा हूँ क्वेश्चन को। देखो ये यूनिट ऑफ डायमेंशन का क्वेश्चन है, सिंपल सा है। आपको जो चीज दे रखी है, पहले तो मैग्नेटिक फील्ड का डायमेंशन फाइंड कर लेते हैं। वो कैसे फाइंड करेंगे, अपन को पता है फोर्स is equal to क्या होता है, बी आई एल। फोर्स का क्या होता है, M L T minus two, I इस साइड आ जाएगा ए, ये आ जाएगा एल, एल से एल गया, तो डायमेंशन ऑफ जो बी है वो अपने पास आ गया M A minus one T minus two. ठीक है, ये आ गया इसका। Now E, dimension of E that is charge, charge का क्या होता है A T. Dimension of mass वो क्या होता है एम। बेसिकली बहुत इजी क्वेश्चन है ये। एंगुलर मोमेंट जो एच है, एच, एच को अपन लिख सकते हैं, अपन को पता है क्या होता है, M V R is equal to N H upon two pi. तो एच का डायमेंशन वही होगा जो इसका है, तो इसका क्या होता है, ये एम वेलोसिटी होता है एल टी माइनस वन और ये आर का स्क्वायर, तो डायमेंशन ऑफ एच ये अपने पास आ गया M L square T minus one, और एक अपने पास रह गया के। के क्या है, के के बारे में दे रखा है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अपन के यूज करते हैं, तो फोर्स क्या होता है K Q square divide by R square. Now इसका क्या होता है M L T minus two, ये आ गया एल का square divide by charge A square T square, ये आ गया डायमेंशन ऑफ के। तो के का डायमेंशन मैं यहां पर लिख रहा हूं, उसके बाद जस्ट वैल्यू पुट करके सॉल्व करना है। के का डायमेंशन क्या देखो, एम, एम हो गया, एल की power three, L three, T, T minus four और ए का वैल्यू माइनस टू।
ये अपने डायमेंशन लिख लिया, उसके बाद इसमें कुछ भी नहीं है, सबके डायमेंशन लिख दिए। अब मैं जस्ट इक्वेशन लिख रहा हूं, उसके बाद आपको कंपैरिजन करना है। तो dimension M A minus one T minus two equal to A T की पावर अल्फा, एम की power beta, M L square T minus one की पावर गामा और के तो ये आया है that is M L cube T की power minus four A minus two की पावर सिग्मा। ठीक है, ये अपने पास जो है वो डेटा आ गया। जब आप इसको पूरा सॉल्व करोगे तो अल्फा प्लस अल्फा का वैल्यू आएगा थ्री, बीटा का वैल्यू आ जाएगा टू, गामा आएगा माइनस थ्री एंड ये आ जाएगा टू। तो करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर। तो बहुत बेसिक क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट, ये सब ट्वेल्थ के हैं, ये भी ट्वेल्थ का है। ये आ, वापस एस एच एम का क्वेश्चन है। On the frictionless horizontal plane, a bob of mass 0.1 kg is attached to the spring with natural length. तो मैं डायग्राम बना लेता हूँ यहाँ पर एक। ये अपने पास स्प्रिंग है जिसकी नेचुरल लेंथ आपको गिवन है, लेट ये इसकी नेचुरल लेंथ है, ठीक है। मास आपको गिवन है 0.1, natural length L. The spring constant K is 0.009 when length of spring is greater than, मतलब यदि इसको यहां से इस साइड एक्सटेंड करते हैं इस साइड, तो इस साइड का जो K है वो तो है 0.09 एंड is जब L से कम हो जाता है, मतलब जो इसके इस साइड आ जाता है, तो अपने पास ये हो गया K2, ठीक है, जिसका वैल्यू दे रखा है 0.014। A bob is release from L, L यहां से उसको रिलीज किया है। Assume that Hooke's law remain valid throughout the motion. If the time period of full oscillation is t, then nearest integer is. देखो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, सिंपल सी बात ये बोले जाए तो यहां से यहां तक तो ये वाली स्प्रिंग काम कर रही है, तो इसको मैं लिख सकता हूं T one by two. Now T one क्या है, टी वन यदि पूरा काम करता है ये two pi M divide by K one, और इसके बाद कौन सी स्प्रिंग काम कर रही है, ये वाली, so that is T two by two. अब इसको आप ऐसे समझ सकते हो, दो स्प्रिंग लगी हुई है, एक स्प्रिंग इस साइड है, एक स्प्रिंग इस साइड है, ऐसे करके अपन ट्रीट कर सकते हैं। तो ओवरऑल अपने पास बहुत सिंपल सा फॉर्मूला आ गया, तो मैं सीधा सीधा लिख रहा हूँ फॉर्मूला टी इक्वल टू, देखो टी वन बाई टू आएगा ना, तो pi M divide by K one plus pi M divide by K two. ठीक है, जब अपन इसका प्रॉपर वैल्यू पुट करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्स पाई। अप्रोक्सीमेट आएगा फाइव पॉइंट एट आता है, लेकिन अप्रोक्सीमेट करेंगे तो अपने पास सिक्स आएगा, बिकॉज इन्होंने नियरेस्ट क्लोजेस्ट इंटीजर पूछा है, इंटीजर जो क्लोजेस्ट है वो, तो that is six. Next, next multiple choice वाला ये ट्वेल्थ के क्वेश्चन है ये। हाँ, इसमें आपको गिवन है the surface of the bubble is perfect, option है a bubble has surface tension as the ideal gas inside the bubble has the ratio, आपको ये गामा दे रखा फाइव बाई, मतलब फाइव बाई थ्री, तो इससे अपने पास, the bubble is exposed to the atmosphere and it's always retain the spherical shape. When the atmospheric pressure is PA1, the radius of the bubble is found to be R1 and temperature is T1. मतलब आपको गिवन है pressure P1, radius R1, temperature T1. When the pressure is PA2, then radius of the bubble and temperature of the close is R2 and T2 respectively. Which of the following statements are correct? कौन से करेक्ट हैं? अब उनको एक वन बाय वन, तो पहले मैं एक बार एक सब पढ़ लेता हूँ। The surface of bubble is perfect heat insulator. Perfect heat insulator का मतलब है कि इस केस के अंदर बाहर से हीट का एक्सचेंज नहीं होगा। ठीक है, तो अपन यहाँ पर एडियाबैटिक कांस्टेंट मतलब ये इक्वेशन लगाएंगे, P V gamma is equal to P V two gamma. Now P को थोड़ा ध्यान से सुनना, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी वन फोर, क्योंकि सौ बबल है, four S R one, four S R one V four upon three pi R one का five by three is equal to P two plus four S R two four upon three pi R two का क्यूब का फाइव बाई थ्री। ठीक है, तो ये है कि तो इससे अपन ये देख रहे हैं तो अपने पास ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है वो नहीं आएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ क्या आ रहा है फाइव बाई थ्री आ रहा है, तो फाइव बाई थ्री के कारण यहाँ पर ये फर्स्ट वाला ऑप्शन नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन गया। ठीक है, तो इसको मैं ऑप्शन मिटा रहा हूँ यहाँ पर। If the surface of the bubble is perfect heat insulator, then the total energy of the bubble including does not changes with the external atmospheric pressure. ये बोला है कि यदि परफेक्टली इंसुलेटर है then the total internal energy of the bubble including its surface energy. अब अपन को पता है कि यदि अपन का रेडियस चेंज होगा, चाहे कितना भी परफेक्टली हो, तो सरफेस एनर्जी चेंज हो जाएगी, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। Now next है हाँ, surface of the bubble is perfect heat conductor. अब नो हीट कंडक्टर है, इसका मतलब P V equal to N R T, तो पी वन वी वन अपन फॉर्मूला लगाएंगे तो ये आएगा P one four S R one, volume four by three में काट रहा हूँ सीधा सीधा, आर वन का cube is equal to P two plus four S R two R two का क्यूब, इससे मिलाते हैं तो थर्ड ऑप्शन सही आ रहा है। And surface is perfectly heat insulator then now अभी टी का पूछा है तो अभी जो अपने पी वी गामा वाला किया था वो का वो यूज करेंगे इसके अंदर, पी ये वाला इक्वेशन कन्वर्ट करेंगे पी वी, देखो क्योंकि यहाँ पर प्रेशर है तो मुझे gamma is equal to constant है तो इसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा इसके अंदर टी के अंदर। अपन को पता है कि पी वी इक्वल टू क्या होता है एन आर टी, ठीक है, तो कन्वर्ट करेंगे तो ये ऑप्शन भी राइट आ जाएगा, तो इसका सी और डी दोनों ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट हाँ, question number 14, in the given PV diagram a monoatomic gas, आपको गैस गिवन है monoatomic, the first compress adiabatically from state A to B, यहां से यहां पर लाया है और आपको ध्यान रखना यहाँ का वॉल्यूम गिवन नहीं है, आपका यहाँ का प्रेशर गिवन है, तो यहाँ का मुझे पहले वॉल्यूम फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है, वो कर लेंगे अपन। हाँ, and then expand isothermally from B to C. Now expand किया तो ये ग्राफ ऐसे नहीं जाएगा, बेसिकली ये ऐसे जाएगा, बट अपन को कोई मतलब नहीं उससे, ठीक है, क्योंकि उसी लाइन पर है वो, तो फाइनल वॉल्यूम मुझे पता है कि फाइनल वॉल्यूम है 0.8। इस क्वेश्चन में आपको बेसिकली वर्क डन पूछा है, तो वर्क डन के लिए अपन को पता है जैसे पहले प्रोसेस है एडियाबैटिक, ठीक है, ऑप्शन वाइज चले तो पहला तो रहने दो, the magnitude of the work done in the process B to C, जब वो बी टू सी गया, मतलब ये बी है और बी सी टू सी गया तो उस देश के अंदर वर्क डन कितना होगा, ये आपको पूछा है। देखो सबसे पहले मुझे फाइंड करना है वहां का वॉल्यूम, तो मैं वॉल्यूम फाइंड करने के लिए क्या करूंगा, P V one gamma is equal to P two, अब इसको मैं बी लिख रहा हूं, ये ए हो गया, ये ए हो गया, ये वी बी, ये गामा। और प्रेशर पहले का कितना है 100, वॉल्यूम कितना है 0.8, गामा है 5/3, बाद का ये हो गया 300, वॉल्यूम ऑफ बी की पावर 5/3। तो अपन सॉल्व करेंगे तो वी बी है वो आ जाएगा 0.4, मतलब बेसिकली इसका आधा, ठीक है। तो ये अपने पास आ गया वी बी जो अपन को चाहिए था, उसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है, तो V B is equal to 0.4, ठीक है। अब आपको जो पूछा है वो कर लो, आंसर आराम से आएंगे। जैसे पहले पूछा है work done in B C, now B to C, तो बी टू सी में क्या आएगा N R T L N V two divide by V one.
ठीक है, एनआरटी की जगह मैं लिख सकता हूँ पी टू we to, जहाँ का भी आपको पता है, जैसे मुझे यहाँ का पता है, तो P one V one L N, L N zero point eight, zero point four, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 84 किलोवाट किलो जूल। ठीक है, ये तो आ गया इसके अंदर। Now magnitude work done in the process A to B, now A to B के अंदर इसमें आपको पता है मैग्नीट्यूड पूछा है, तो मैग्नीट्यूड तो अपन एडियाबैटिक का फॉर्मूला लगाएंगे। तो एडियाबैटिक का फॉर्मूला क्या होता है, work done in adiabatic process is equal to P two V two minus P one V one one minus gamma. ठीक है, तो आप इसको जब सॉल्व करोगे, वैल्यू सब अपने पास आ रही है, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी। ठीक है, वो नेगेटिव रहेगा क्योंकि वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। ना magnitude of work done in the process C to A, C to A में क्या रहेगा, जीरो। तो ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये रॉन्ग है because इसके अंदर वर्क डन कितना हो जाएगा, 84 minus sixty that is minus twenty four. ठीक है, तो ये हो गया। Next, next the flat surface of the thin uniform disc A of radius R is glued to the horizontal table. Another thin uniform disc B of mass M, M and radius R roll without slipping on the circumference of the A as shown in the figure. The flat surface of the B also lies on the plane of the table. The center of mass of B has fixed angular speed omega about the vertical axis passing through center of A. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपको जो ओमेगा दे रखा है वो इसके अबाउट दे रखा है, तो यहां से आपके पास वेलोसिटी आ जाएगी v is equal to omega two R. ठीक है, अच्छा एक आपको बोला है कि ये अब डेफिनेटली इसके अबाउट भी रोटेट हो रहा होगा, तो लेट ये है ओमेगा नॉट, इस पॉइंट की वेलोसिटी जीरो है, तो v minus omega naught r is equal to zero, because ये ऐसे कर रहा है, तो ये आ गया two omega r is equal to omega naught r, so omega naught आ गया two omega. Now angular momentum पूछा है, एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है आई सी एम ओमेगा प्लस या minus M V C M R, जिसके अबाउट पूछते हैं वो, तो आपको इसके अबाउट पूछा है, तो सबसे पहले तो आई सी एम ओमेगा, तो that is M R square by two, omega कौन सा, इसका ओमेगा नॉट, तो ओमेगा नॉट कितना है two omega plus M V, V कितना है omega two R into R, R कितना है टू are, तो ये कितना हो गया one plus four M omega square R, so answer is five.
Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम JEE Adv 2022 का पेपर टू का वो सेक्शन डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें ट्वेल्थ टॉप ट्वेल्थ के रिलेटेड टॉपिक्स है, जिसमें सेक्शन वन के अंदर कुछ एट सिंगल करेक्ट है, इंटीजर टाइप क्वेश्चंस है जिनका आंसर जीरो टू नाइन है। तो उसमें क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। इसमें एक रेडियो एक्टिव चेन रिएक्शन दे रखी है। तो इस चेन रिएक्शन के अंदर अगर हम रिएक्शन बैलेंस करें तो इसमें बोल रखा है कि डॉटर न्यूक्लियाई जो बन रहा है उसका atomic mass number 214, atomic number 84 है। अगर alpha particle suppose N alpha particle निकल रहे हैं तो N alpha particle atomic number two, atomic mass four plus इसमें इसको एम कंसीडर कर लो, M beta particle beta minus, beta minus electron बोल सकते हैं जिसका एटॉमिक नंबर कुछ नहीं है, atomic mass atomic number minus one, atomic mass zero. इसमें रिएक्शन बैलेंस करें तो ऊपर है 230, 214, तो ये n times four equals to या plus 214 equals to 230। Difference लेंगे तो ये आ गया 16 बाई फोर, एन की वैल्यू आ गई फोर। मीन्स अल्फा पार्टिकल यहाँ पे फोर है, बीटा पार्टिकल कितना है तो एटॉमिक नंबर बैलेंस कर देते हैं, तो 90 माइनस 84 माइनस टू एन, एन की वैल्यू है फोर और ये आ जाएगा माइनस एम के बराबर, माइनस वन था इसलिए, तो ये वैल्यू आ गई 90 माइनस 84 माइनस एट, ये था minus six plus six minus eight minus two, तो एम की वैल्यू आ गई टू। और पूछा गया था कि अल्फा पार्टिकल कितने हैं, बीटा पार्टिकल कितने एमिट हुए हैं, तो ये फोर था ये टू था, तो रेशियो आ जाएगा इनका टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे दो रेजिस्टेंस दे रखे हैं, करंट इलेक्ट्रिसिटी पे मीटर ब्रिज पे बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें दो रेजिस्टेंस दे रखे हैं, आर वन एक्स जो अननोन है अपने पास और दूसरा are to one ohm, और एक वायर से कनेक्टेड है जिसका रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी यूनिफॉर्म है और रेडियस जो है वायर की लीनियरली वेरी हो रही है, इधर है point two to one M M. और गैल्वेनोमीटर जब वायर को 50 सेंटीमीटर पे कनेक्ट किया हुआ है दोनों साइड से तो जीरो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, तो एक्स की वैल्यू बतानी है। तो मीटर ब्रिज एक्सपेरिमेंट के अंदर व्हीटस्टोन ब्रिज के प्रिंसिपल पे बेस्ड था, तो उसके बेसिस पे क्या होता है कि R one by R two equals to R three by four R four, या बोल दो R one by R two equals to R three by R four. तो आर वन रेजिस्टेंस इधर हो गया एक्स, are to हो गया वन, इक्वल्स टू, अब यहां पे क्या है कि इस वायर का रेडियस वेरी होता हुआ है, तो अगर कोई कोनिकल पार्ट है वायर का, इस तरह से कोनिकल शेप में है, और इधर वाले पार्ट की रेडियस अगर ए है, इधर वाले पार्ट की रेडियस अगर बी है, लेंथ एल है, तो इस सेक्शन का रेजिस्टेंस हम कैलकुलेट कर सकते हैं एलिमेंट लेके कि यहां से एक्स डिस्टेंस पे जाओ, डी एक्स विड्थ लो और इस पार्ट का रेजिस्टेंस लिख दो रो एल बाई ए से, और सारे एलिमेंट एक दूसरे के सीरीज में होंगे, इंटीग्रेट करके रेजिस्टेंस निकालते हैं। तो उस रेजिस्टेंस की वैल्यू आती है R equals to rho L by A, लेकिन ए के बजाय आता है पाई ए बी, ये इसका रेजिस्टेंस होता है इस वाले पार्ट का। तो ये वाला रेजिस्टेंस इतने पार्ट का रेजिस्टेंस आया, ऐसे इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस, इधर वाले रेडियस हम ए कंसीडर कर लेते हैं एक बार के लिए, वैल्यू गिवन है, इधर वाली बी कंसीडर कर लेते हैं, बीच वाले पार्ट की रेडियस सी कंसीडर कर लेते हैं एक बार, ठीक है। वैसे तो लीनियरली वेरी हो रहा है, सी की वैल्यू निकाल सकते हो। तो इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस हो गया रो, रेजिस्टिविटी सेम थी, लेंथ ले ली एल, तो ये भी एल ही है, by A pi A B, मतलब ए इंटू सी, ये कंसीडर करना है इसका रेजिस्टेंस, डिवाइड बाय इसका resistance rho same length by pi, और इसका रेडियस लेना है सी और बी, तो पाई सी बी के बराबर। तो इसका रेजिस्टेंस इसका रेजिस्टेंस रेशियो लिया, तो इसमें रो पाई सी की वैल्यू कैंसिल हो गई, एल की वैल्यू कैंसिल हो गई, तो ये वैल्यू आ गई बी बाई ए, तो ये एक्स की वैल्यू आ गई। तो एक्स की वैल्यू है बी बाई ए, बी की वैल्यू है वन एम एम, बी पे रेडियस, और यहाँ पे रेडियस है पॉइंट टू एम, तो इनका रेशियो लिया तो ये वैल्यू आ गई फाइव। तो इसका मतलब एक्स जो रेजिस्टेंस है वो फाइव ओम के बराबर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है रे ऑप्टिक्स पे अपना। इस क्वेश्चन में कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है, एन आइडेंटिकल यूनिट्स दे रखी है, और एक यूनिट का मतलब यहाँ पे ये पेयर है एयर म्यू वन और म्यू टू को मिला के एक पेयर कंसीडर किया हुआ है। तो ऐसे तीन लेयर को मिला के बोल दिया। फर्स्ट लेयर बोल रखा है एयर का है जिसकी हाइट है one by three centimetre. Second और थर्ड लेयर जो है उसकी थिकनेस इक्वल है दोनों की, डी थिकनेस बोल रखी है, इसकी भी डी है और थर्ड वाले की भी डी है, और डी की वैल्यू गिवन है root three minus one by two, refractive index दोनों मीडियम का गिवन है, और एक लाइट सोर्स जो है वो प्लेस किया हुआ है top of the first unit, जैसा शो किया हुआ है ओ से, और यहाँ पे थीटा इक्वल्स टू सिक्सटी डिग्री पे सेकंड लेयर पे इस पे जाके इंसिडेंट हो रही है। फर्स्ट से ट्रेवल करती हुई है एयर से और सेकंड पे इंसिडेंट हो रही है। अब एन, एन यहाँ पे नंबर ऑफ ये जो यूनिट्स है उनको कंसीडर किया हुआ है, एन यूनिट है, और फाइनली जो रे इमर्ज हो रही है इस वाले पॉइंट से एल डिस्टेंस आगे जाके एल की value eight by root three centimetre है, इतने पे इमिट हो रही है, तो एन की वैल्यू कितनी है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं कि इस फर्स्ट लेयर की वजह से कितना रे आगे की ओर शिफ्ट हो गया वो निकाल लें। सेम सेकंड की वजह से भी शिफ्ट होगा, क्योंकि रे जब पैरेलल स्लैब स्लैब से पास होती है तो जितने एंगल पे इंसिडेंट होती है उतने ही एंगल पे फाइनली इमर्ज होगी, सेम है। तो इससे जैसे रे बाहर निकलेंगी सेम एंगल पे बाहर निकलेगी, दूसरे पे भी ऐसे इंसिडेंट होती जाएंगी। तो एक से जितना शिफ्टिंग होगा हर किसी से उतना ही शिफ्टिंग होना है। तो हम एक से शिफ्टिंग निकालते हैं इसका जरा। तो पहले एयर के अंदर ये वाला जो पार्ट है एच, इसके बेसिस पे ये वाली वैल्यू निकाल रहे हैं कि ये कितना शिफ्ट हो गया। तो ये एंगल थीटा, ये एंगल थीटा, तो टेन थीटा लिख सकता हूं। टेन थीटा इक्वल्स टू ये हो गया, इसके लिए डिस्टेंस कितना शिफ्ट हुआ, इसको मैं कंसीडर कर ले रहा हूं x one divide by H. तो एक्स वन की वैल्यू आ गई एच टेन थीटा, और एच लिख देंगे बाद में टेन थीटा, थीटा की वैल्यू है यहाँ पे 60 डिग्री, अभी थीटा लिख देते हैं। ये फर्स्ट से आ गया। अब सेकंड वाले मीडियम में कितने पे इमर्ज हो रहा है वो निकालें। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर निकाल लेते हैं दूसरे वाले से। अगर आर की वैल्यू आ जाएगी तो यहां पे शिफ्टिंग आ जाएगी, कितना शिफ्ट हो रहा है, तो इसमें भी शिफ्टिंग आ जाएगी दूसरे वाले से। अगर ये डी है, ये आर है, तो दूसरे वाले से शिफ्टिंग हो जाएगी डी टेन आर वन बोल देते हैं उसको। ऐसे दूसरे वाले मीडियम में अगर ये are to पे गया तो दूसरे वाले मीडियम में भी ऐसे शिफ्टिंग आ जाएगी D tan R two X three. तीनों को ऐड कर देंगे तो टोटल इसकी शिफ्टिंग आ जाएगी। अब इसकी वैल्यू निकालते हैं जरा, आर की वैल्यू, तो स्नेल्स लॉ अप्लाई कर दिया फर्स्ट वाली सरफेस पे, तो mu one, mu one air sine I angle of incidence 60 equals to mu two जिसके अंदर जा रहा है फर्स्ट मीडियम में root three by two by sine R जिसको वन कंसीडर किया हुआ अपन ने, यह तो ये आ जाएगा root three by two, root three cancel हो जाएगा, बाई टू में रूट रह जाएगा, तो वन बाई रूट टू ये आ जाएगा साइन आर वन, तो आर वन की वैल्यू आ गई 45 डिग्री। तो फर्स्ट मीडियम में जो म्यू वन का है उसमें 45 डिग्री पे रे जा रही है। सेकंड वाले में कितना जा रहा है तो फर्स्ट और लास्ट पे लगा सकते हो, चाहे इन दोनों पे लगा दो। तो यहां पे स्नेल्स लॉ, क्योंकि पैरेलल स्लैब है तो आर वन पे इंसिडेंट, आर वन के अंदर इंसिडेंट हुई मीडियम में, तो are to पे दूसरी वाले सरफेस पे जाके इंसिडेंट होगी, तो उस वाले सरफेस पे सेकंड वाले मीडियम में म्यू साइन आर टू ये लिख सकते हैं। साइन सिक्सटी यहां से कंपेयर कर लो, root three by two, root three cancel हो जाएगा, वन बाई टू रहेगा, तो यहां से R two sine R two equals to one by two, तो are to की वैल्यू आ जाएगी थर्टी डिग्री। ये एंगल्स आ गए। अब इसमें डी वन ये तीनों वैल्यूज ऐड कर देते हैं, तो X one plus X two plus X three, ये टोटल शिफ्टिंग हो गई डेल्टा एक्स, जो शिफ्टिंग हुई पहले की वजह से। अब एक्स वन की वैल्यू है एच, एच हमें गिवन है वन बाई थ्री, One by three tan sixty, tan sixty हो गया root three. X two, X two की वैल्यू लिखेंगे डी, डी की वैल्यू गिवन है root three minus one by two, तो root three minus one by two D और टेन फोर्टी फाइव वन हो गया, plus root three minus one by two thirty, tan thirty हो गया वन बाई रूट थ्री। ये टोटल शिफ्टिंग आया डेल्टा एक्स। इसकी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, शिफ्टिंग कितना है ये, ये रूट थ्री रह जाएगा, रूट थ्री कैंसिल हो गया, तो टू रूट थ्री एलसीएम अगर ले लें तो ये हो गया two plus root three into root three three minus root three, और इधर आ गया plus root three minus one, ये वैल्यू आ गई total shifting. Root three cancel हो गया, five minus one four by two, तो टू बाई रूट थ्री ये शिफ्टिंग आ गया यहाँ पे। तो टू बाई रूट थ्री एक लेयर को क्रॉस करने पे शिफ्टिंग है कि इस लेयर को क्रॉस करेगा तो two by root three shift हो जाएगा, दो लेयर पे डबल, तीन पे थ्री टाइम्स, और टोटल शिफ्टिंग बोल रखी है एट बाई रूट थ्री और एक से आया टू बाई रूट थ्री। तो साफ साफ दिख रहा है कि अगर फोर लेयर होंगी इस तरह की तो फोर लेयर पे शिफ्टिंग कितनी हो जाएगी, एट बाई रूट थ्री, और सेंटीमीटर में ये वैल्यू आएगी। तो यहाँ पर कितने स्लैब्स होंगी या कितने लेयर होंगी इस तरह की, फोर लेयर बोल सकते हैं। तो फोर लेयर के करस्पॉन्डिंग ये आंसर आएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे बेस्ड है। अब इसमें क्या बोल रखा है कि एक चार्ज क्यू सराउंडेड है क्लोज सरफेस से, जिसमें एक इन्वर्टेड कोन है जिसकी हाइट एच एच दे रखी है, बेस एरिया आर, हेमिस्फेयर है आर रेडियस का, और इसमें इलेक्ट्रिक फ्लक्स कोनिकल सरफेस से कितना पास होगा वो बोल रखा है, उसकी value N Q by six epsilon. तो देखिए यहाँ पे अगर चार्ज क्यू है तो इस चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हर तरफ ट्रेवल करेंगे, और ये एक तरह से पूरी क्लोज सरफेस है। क्लोज सरफेस से टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है Q by epsilon naught, close surface से टोटल फ्लक्स। अब क्लोज सरफेस मतलब ऊपर वाली हेमिस्फेरिकल सरफेस प्लस नीचे वाली कोनिकल सरफेस, ये टोटल फ्लक्स हुआ। लेकिन यहाँ पे जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के बेसिस पे देखें तो जितना फ्लक्स ऊपर पास होगा उतना ही नीचे होगा। ये ऐसे कंसीडर कर लो कि अगर मैं यहाँ पे इस तरह का अगर हेमिस्फेरिकल सरफेस और लेता तो ऊपर वाले सरफेस से जितना फ्लक्स पास हो रहा है उतना नीचे वाले से पास होता, तो ऊपर वाले सरफेस से इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना पास होगा, आधा आधा दोनों से, तो ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स हो गया Q by two epsilon naught. तो अगर ये Q by two epsilon naught है तो इससे फ्लक्स कितना हो गया, ये वैल्यू भी हो गई कोनिकल सेक्शन से Q by two epsilon naught, और इसको बोला हुआ है N Q by six epsilon naught, Q epsilon naught गया थ्री, तो एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री आ गई। तो ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है कोनिकल पार्ट से। तो सीधा सीधा बोल सकते थे कि इस चार्ज की वजह से जितना ऊपर इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होगा उतना ही नीचे वाले पार्ट में पास होगा, तो वो दोनों इक्वली डिवाइड हो जाएँगे half half. Next question, question number eight optics पे बेस्ड है। तो इसमें बोला रखा है कि एक ऑब्जेक्ट और कॉन्केव मिरर फोकल लेंथ दे रखी है उसकी टेन सेंटीमीटर, दोनों मूव कर रहे हैं अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस। मिरर की स्पीड कांस्टेंट है और ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है वी नॉट वेलोसिटी से towards the mirror with respect to the laboratory frame, मतलब ग्राउंड फ्रेम बोल दो, ग्राउंड फ्रेम के अकॉर्डिंग ये इसकी तरफ वी नॉट वेलोसिटी से आ रहा है। अब यहाँ पे you distance इनके बीच में बता रखी है, ये वैल्यू बोल रखी है इसकी थर्टी है किसी एक इंस्टेंट पे, और जब इसकी थर्टी है इंस्टेंट उस टाइम पर बोल रखा है कि इमेज जो है वो इंस्टेंटेनियसली रेस्ट में है, तो इमेज की वेलोसिटी इस इंस्टेंट पे हम जीरो कर रहे हैं, तो इसकी वेलोसिटी इधर कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पूछा हुआ है कि इसकी वेलोसिटी कितनी है इस कंडीशन में, कि अगर लेबोरेटरी फ्रेम में जब इनके बीच में डिस्टेंस थर्टी है तो इमेज की वेलोसिटी एक इंस्टेंट के लिए जीरो है, ठीक। तो पहले ये निकाल लेते हैं कि इमेज की पोजीशन क्या है। मिरर है one by V plus one by U, U की वैल्यू है minus thirty equals to one by F और इसकी फोकल लेंथ है माइनस टेन, तो ये आ गया one by V equals to minus था plus one by thirty minus one by ten, तो ये आ गया थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस टू बाई थर्टी या वी की वैल्यू आ गई फिफ्टीन माइनस का सेंटीमीटर। इमेज इसकी फिफ्टीन सेंटीमीटर में बन रही है तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू आ जाएगी माइनस we by you, तो मैग्निफिकेशन आ गया minus of minus fifteen by minus thirty, तो मैग्निफिकेशन का वैल्यू आ गया minus one by two. Magnification क्यों निकाला है? तो वेलोसिटी ऑफ इमेज अगर मेरा रेस्ट में होता है तो minus M square velocity of object बोल सकते हैं। कहां से आया? तो इस इक्वेशन को जब डिफरेंशिएट करते हैं one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, इसको डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उस वाली कंडीशन में फोकल लेंथ अगर चेंज नहीं हो रही है तो इनके बीच में रिलेशन ये आ जाता है। तो ये तो तब है जब मिरर रेस्ट में हो, तो हम ये बोलते हैं कि अगर विद रेस्पेक्ट टू मिरर देख रहे हैं, मिरर को रेस्ट में कंसीडर करते हुए फिर देखें तो ये रिलेशन आ जाएगा वेलोसिटी में, तो ये वेलोसिटी का रिलेशन निकाल रहे हैं। अब velocity of image with respect to mirror क्या बोलेंगे? Velocity of image minus velocity of mirror minus magnification की वैल्यू आई वन बाई टू माइनस का वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं, velocity of object with respect to mirror बोल सकते हैं, velocity of object minus velocity of mirror. अब क्वेश्चन में बोल रखा है कि इमेज तो रेस्ट में है, ग्राउंड फ्रेम में या लेबोरेटरी फ्रेम में, और velocity of mirror positive consider कर रखा तो ये वीएम ही हो गया डायरेक्शन, और ये आ गया वन बाई फोर वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट बता रखा है 15 पॉजिटिव डायरेक्शन में, वेलोसिटी ऑफ मिरर भी हमने पॉजिटिव डायरेक्शन में कंसीडर किया। ये आ गया, तो ये आ गया 4 times velocity of mirror minus का equals to 15 minus velocity of mirror. यहाँ पे भी माइनस था एक, तो ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। उधर लगे तो वेलोसिटी ऑफ मिरर 4 और एक 5, 5 वी एम, तो वेलोसिटी ऑफ मिरर आ गई 15 by 5, 3 metre per second, 3 centimetre per second. तो ये इसकी वेलोसिटी आ जाएगी 3 centimetre. Next question section 2 में नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में है ये क्वेश्चन। इसमें बोल रखा है कि इनर शेडेड रीजन ए जो है उसकी रेडियस 1 यूनिट कंसीडर करनी है और जो चार्ज डेंसिटी है वो आर के साथ साथ रेडियल डिस्टेंस आर के साथ साथ वेरी हो रही है के इंटू आर के साथ, और जहां के पॉजिटिव है और इनर स्फेरिकल शेल जो है और जो स्फेरिकल शेल है आउटर, उसकी रेडियस आउटर रेडियस आर भी बोलती है, और इलेक्ट्रिक चार्ज डेंसिटी इसमें वेरी हो रही है टू के बाई आर. अब देखो के की वैल्यू पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव ही है और ये भी चार्ज डेंसिटी पॉजिटिव है। अब सारे डायमेंशन कंसीडर करते हुए एसआई यूनिट में यहाँ पे बताना है, कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं। पहले हम बोल रखा है कि अगर आरबी की value root three by two है then the electric field is zero anywhere outside B. तो आउटसाइड बी कोई भी पॉइंट ले लो वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड ये बोल रहा है जीरो आएगा। तो देखो जैसे हम गॉसियन सरफेस अगर बनाएंगे इसके अराउंड, तो किसी भी क्लोज सरफेस से पास होने वाला electric flux Q inside by epsilon naught के बराबर, और इलेक्ट्रिक फ्लक्स हम लिखते हैं ई डॉट डी ए या डी एस बोल दूं, और वो जाएगा Q inside by epsilon naught के बराबर। अब ये पहले ऑप्शन में बोल रखा है कि आउटसाइड किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना चाहिए, तो हम आउटसाइड ये गॉसियन सरफेस ले रहे हैं, तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो तो ये टर्म हो गया जीरो, ये टर्म जीरो का मतलब इनसाइड चार्ज क्या होना चाहिए, जीरो। और यहाँ पे अभी हम देख रहे हैं कि चार्ज डेंसिटी ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो अगर इनसाइड भी चार्ज पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो ये टोटल मिला के जीरो पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा अपना, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट इनकरेक्ट है। नेक्स्ट पे देखते हैं, अब पोटेंशियल पूछा हुआ है वो ही जस्ट आउटसाइड, थर्ड में टोटल चार्ज पूछा हुआ है, नेक्स्ट में भी पूछा हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड। तो देखो अगर आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड देखना है तो उसकी वैल्यू भी आएगी K Q by R square. Outside अगर पोटेंशियल दे रखा है तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन चाहे अंदर वाले पॉइंट पे देखते तब तो हम वेरी बोलते हैं, लेकिन आउटसाइड अगर देख रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह का है तो पोटेंशियल की वैल्यू भी आएगी के क्यू बाई आर. ये कैसे आया, गॉसियन सरफेस से, Q inside total charge Q by epsilon naught, इधर इंटीग्रेशन आ जाएगा into four pi R square, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ये वैल्यू आ जाएगी, के को one upon four pi epsilon naught बोल सकते हैं। तो इसका मतलब इन आगे वाले तीनों पार्ट के लिए हमें टोटल चार्ज कैलकुलेट करना है। पहला पार्ट तो गलत हो गया, आगे वाले तीनों पार्ट के लिए टोटल चार्ज निकालते जरा इसका एक बार।
तो टोटल चार्ज इनर पार्ट में charge density into volume, inner part में जहां पे जीरो से आर ए तक जा रहे, आर ए की वैल्यू वन है। फिर आउटर पार्ट में बी के अंदर, ये ए वाले पार्ट के अकॉर्डिंग बोल रहे हैं, ये बी वाले पार्ट के अकॉर्डिंग, आर ए से स्टार्ट होगा आर बी तक जाएगा डीवी। ये हम टोटल चार्ज बोल सकते हैं, चार्ज डेंसिटी दे रखी है इससे। अब इनर पार्ट में चार्ज डेंसिटी बोल रखी है K R, volume dV, spherical part में छोटा एलिमेंट अगर हम लेंगे तो उसका वॉल्यूम लिख सकते हैं four pi R square D R. इसको इंटीग्रेट करना है zero to R A, R A की वैल्यू वन है, plus one to R B, density इसमें दे रखी है टू के बाई are और small element two pi R square D R. इससे टोटल चार्ज निकालते हैं तो ये आ गया आर क्यूब, आर क्यूब का इंटीग्रेशन are की power four by four, four cancel हो जाएगा तो के पाई आर की power four zero to one plus यहां पे ये एक आर कैंसिल हो गया तो आर का integration R square by two आएगा, एक टू कैंसिल कर दो, फोर पाई के कांस्टेंट है और यहां पे रह गया R square by two, two cancel होने के बाद R square one to R B. तो ये वैल्यू दोनों के अंदर के पाई कॉमन ले ले, वन आएगा वन माइनस जीरो और यहां पे आएगा plus R B square, one रखने पर वन, फोर बी है, four B R square minus four ये आ जाएगा, ठीक है, जिसको लिख सकते हैं K pi four R B square minus three. तो ये हमने चार्ज कैलकुलेट कर लिया इसके अंदर। अब इसकी वैल्यू अलग अलग आर के अकॉर्डिंग निकालते हैं तो इसको अभी साइड में लिख लेते हैं, बाकी हटा देते हैं एक बार। तो ये four K pi four R B square minus three, तो चार्ज की वैल्यू आ गई K pi four R B square minus three, ये आ गया। अब इस चार्ज को यूज करते हुए देखते हैं, सेकंड पार्ट में बोल रखा है कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जस्ट आउटसाइड, अगर आर की वैल्यू थ्री बाई टू है तो, तो पोटेंशियल लिखें तो पोटेंशियल बोलेंगे K Q by R, K Q और आर की वैल्यू बोल रखी है three by two, four three by two square minus three K Q by R, और आर कौन सा, outside, just outside R B, R B की वैल्यू वही थ्री बाई टू। तो ये हमने पोटेंशियल लिख दिया K Q by R. Values देखते हैं तो स्क्वायर ये कैंसिल हो गया, नाइन माइनस थ्री सिक्स, तो के पाई गया फोर एप्सिलॉन not, ऊपर रहा था six by three by two, तो टू थ्री, ये कैंसिल हो गया, वैल्यू के एप्सिलॉन not है और पोटेंशियल सेम यही है, ये ठीक है, तो सेकंड करेक्ट हो गया। नेक्स्ट में बोला क्या कि आरबी की वैल्यू टू है तो टोटल चार्ज कॉन्फ़िगरेशन का, तो आरबी की वैल्यू टू लेके चार्ज निकाल लेते हैं, तो चार्ज की वैल्यू आ गई, ये बी ऑप्शन था, सी ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग चार्ज निकाल रहे हैं के पाई फोर, इसकी वैल्यू टू स्क्वायर माइनस थ्री, तो ये हो गया सिक्सटीन माइनस थ्री थर्टीन, तो ये आ गया थर्टीन के पाई के बराबर चार्ज, और चार्ज बोला गया फिफ्टीन पाई के, तो ये गलत हो गया। लास्ट ऑप्शन पे आते हैं कि फाइव बाई टू है तो इलेक्ट्रिक फील्ड जस्ट आउटसाइड इतना है, तो आर की वैल्यू फाइव बाई टू, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लिखते हैं डी पार्ट में, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा K Q by R square, K K means one upon four pi, K Q, R B की वैल्यू थी five by two, R square five by two का स्क्वायर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू पाई एक कैंसिल हो गया, K by four epsilon naught, और ये फोर इधर से कैंसिल हो जाएगा, twenty five minus three twenty two by ये था तो फोर ऊपर आ जाएगा और ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, ये कैंसिल हुआ तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है twenty two K by twenty five epsilon naught, और ये ऑप्शन नहीं है, तो अपना ऑप्शन ये इनकरेक्ट है, चार्ज वाला इनकरेक्ट है, ये ठीक है, फर्स्ट भी इनकरेक्ट है, तो केवल यहाँ पे सेकंड ऑप्शन करेक्ट है इसके अंदर। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक सर्किट, दो सर्किट दे रखे हैं और उनमें रेजिस्टेंसेस की वैल्यू गिवन है R one, R two, R three, P one, P two are the power dissipated in circuit one and two when switch S one and S two are open. कि जब दोनों ओपन है तब पावर पी वन पी टू बोल रखा है, और जब दोनों क्लोज है तब power Q one and Q two बोल रखा है दोनों के अंदर। तो इसमें कुछ कंडीशंस दे रखी है कि यहाँ पर इन पावर को कंपेयर किया हुआ है कि पी वन पी टू जब दोनों ओपन है तब दोनों में पावर जो डिसिपेट हुई टोटल पावर, और जब वोल्टेज सोर्स सिक्स वोल्ट का लगा रखा है तब दोनों में पावर कंजम्पशन। सेकंड में वही पावर का कंजम्पशन पूछा हुआ है, सर्किट ओपन है तब, और जब करंट टू एम्पियर फ्लो है। लास्ट वाले में सिक्स वोल्ट पे पूछा हुआ है, वही पावर कंपैरिजन किया हुआ है, स्विच ओपन करने से पहले, क्लोज करने से पहले और बाद में। और लास्ट वाले में फोर्थ में उसमें भी पावर कंपेयर किया हुआ है इन दोनों के अंदर सेम करंट पे।
तो देखो अगर इन सर्किट में हमें कैलकुलेट करना है पावर कंजम्पशन, तो पावर हम वी स्क्वायर बाई are या आई स्क्वायर आर से कंपेयर करेंगे। अगर वोल्टेज सोर्स दे रखा है, वोल्टेज सोर्स दे रखा है तो उसके बेसिस पे वी स्क्वायर बाई आर से कंपेयर करेंगे। अगर करंट सोर्स बोल रखा है तो आई स्क्वायर आर से कंपेयर करेंगे। तो पहले एक बार रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं इनका, कि इनका रेजिस्टेंस क्या क्या है। तो पहले के अंदर जब ये ओपन है तो ये दोनों सीरीज के अंदर आ गए, टू और थ्री फाइव, और ये R one by two half, सही है। तो इक्विवेलेंट आ गया five into half upon five plus half, तो ये आ जाएगा ten eleven, five by eleven, five by eleven plus R one और आ जाएगा ये बाद में सीरीज में, तो five by eleven plus R one one, तो ये आ गया सिक्सटीन बाई इलेवन। ये अलग लिख लेते हैं एक बार। तो sixteen by eleven first condition में रेजिस्टेंस है जब स्विच ओपन नहीं है, तो इसको ए कंडीशन मान लेते हैं एक बार, ए कंडीशन में। अब दूसरी बार स्विच क्लोज करेंगे तो स्विच क्लोज करते ही इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया, दोनों टर्मिनल सेम पोटेंशियल पे, तो ये सर्किट काम ही नहीं करेगा, रेजिस्टेंस करंट इधर से आएगा, इधर फ्लो होते हुए निकल जाएगा। तो मतलब ये वाला ही सर्किट हुआ, ये इसका तो इक्विवेलेंट निकाला था अभी फाइव बाई इलेवन, तो फर्स्ट सर्किट में ही इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस सेकंड कंडीशन में ये आ जाएगा फाइव बाई इलेवन, ठीक है। अब इधर वाली कंडीशन में देखते हैं, R one R two R three one two three, जब ये ओपन है तो केवल ये तीनों रेजिस्टेंस है, तो इस वाली कंडीशन में इनका इक्विवेलेंट आ गया one by one plus one by two plus one by three, one by R equivalent. तो इनका इक्विवेलेंट आ जाएगा सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे इसको, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो six seven eight nine ten eleven, eleven by six या सिक्स बाई इलेवन अपोजिट करके लिखेंगे तो, तो दूसरे वाले में पहली कंडीशन में सिक्स बाई इलेवन आ रहा है, ठीक है। बाद में इसको कनेक्ट कर दिया तो ये रेजिस्टेंस आर थ्री का डबल सिक्स ओम हो गया, सिक्स ओम हो गया। तो अब इस कंडीशन में इक्विवेलेंट निकालें तो सिक्स और थ्री का इक्विवेलेंट निकालोगे six into three by six plus three, तो ये इक्विवेलेंट आ जाएगा टू, टू और टू का इक्विवेलेंट निकालोगे तो ये आ जाएगा टू और टू मिला के वन, वन और वन का इक्विवेलेंट निकालोगे हाफ। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस are to be condition में आ रहा है हाफ, लेकिन सबको कंपेयर करना है तो बेस सेम कर दें, बाई इलेवन में कर दें, तो हाफ को बाई इलेवन लिखने के लिए ऊपर नीचे फाइव पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हमने रेजिस्टेंस कर दिया। अब इससे रेजिस्टेंस कंपेयर हो गए, रेजिस्टेंस या पावर ही कंपेयर करनी है बस, तो इस रेजिस्टेंस की वैल्यू यूज करते हुए पावर कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। तो देखें अगर वोल्टेज सेम है तो अगर वोल्टेज सेम रहेगा तो हम पावर कंपेयर करेंगे P equals to V square by R. तो रेजिस्टेंस के इनवर्स रेशियो में तो जिसका रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा उसमें पावर सबसे कम, तो पावर सबसे ज्यादा कौन से में आएगी, जिसका रेजिस्टेंस सबसे कम है। सबसे कम रेजिस्टेंस कौन सा हुआ, ये है। इनमें कंपेयर करें तो ये five by eleven, six by eleven, five point five और सिक्सटीन। तो हम बोल सकते हैं कि सबसे ज्यादा पावर, मैक्सिमम पावर इसमें, तो पावर मैक्सिमम आई सेकंड वाले में, और इसमें पावर बोल रखी है Q1, इसमें बोल रखी है P1, P2, Q2, इसमें पावर बोल रखी है, यही बोल रखी थी इनमें। तो अगर वोल्टेज सेम है तो सबसे ज्यादा पावर आएगी Q1 में, रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। दूसरे नंबर पे रेजिस्टेंस ये है Q2, तीसरे नंबर पे रेजिस्टेंस ये है P2, चौथे नंबर पे रेजिस्टेंस P1। तो इसी तरह से अब अगर करंट सेम है, करंट सेम है सर्किट में, तो पावर हम लिखेंगे आई स्क्वायर आर से। रेजिस्टेंस के बेसिस पे कंपेयर करेंगे तो जो रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा है उसमें पावर सबसे ज्यादा आएगी। तो इस बार P1 सबसे ज्यादा आ जाएगा, P2 उसके बाद आ जाएगा, Q2 उसके बाद, और सबसे कम Q1 आ जाएगा। तो ये इनका सीक्वेंस रहेगा। अब ऑप्शंस चेक करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में बोल रखा है यहाँ पे कि जब वोल्टेज सेम है, वोल्टेज सेम है तो P1 greater P1 less than P2, सही है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। सेकंड में बोल रखा है कि अगर करंट सेम है तो P1 less than P2। Second में कि अगर करंट सेम है तो यहां पे एक्चुअल में ये अपोजिट था, ये इस तरह से था, तो P1 जो है वो ग्रेटर देन P2 आ जाएगा। तो ये एक्चुअल में ये ऑप्शन भी करेक्ट है। सेकंड में प्रिंटिंग मिस्टेक है, वो ऑप्शन इधर था। फिर थर्ड में जब 6 वोल्ट कनेक्टेड है, मतलब वोल्टेज सेम है, तो सेम वोल्टेज पे कंपेयर करें तो Q1 और P1, Q1 ज्यादा है, P1 सबसे कम है, तो ये करेक्ट है। फोर्थ वाले में बोल रखा है कि जब वोल्ट करंट सेम है तो कंपैरिजन है Q1 और Q2 का, करंट सेम है तो Q1 कम है और ये उल्टा दे रखा है, तो ये लास्ट वाला ऑप्शन इनकरेक्ट है। बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है इसमें। टेंथ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, इसमें बोल रखा है कि एक डिस्क रेडियस आर है, uniform positive charge density sigma, और एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ है, सेंटर इसका ओरिजिन पे बोल रखा है, और पोटेंशियल बता रखा है कुछ इस तरह से, sigma by two epsilon naught R square plus Z square minus Z. Particle positive charge Q, Z axis पे जेड नॉट से रिलीज किया हुआ है इसको, जेड नॉट पॉजिटिव है। इसके अलावा एक एक्स्ट्रा कोलम्बिक फोर्स के अलावा एक फोर्स और लग रहा है, माइनस सी के कैप।
मतलब अगर हम जेड एक्सिस वर्टिकल में ले लें, अपवर्ड पॉजिटिव ले लें, तो डाउनवर्ड एक फोर्स और लग रहा है। और एक बीटा कंसीडर करने के लिए बोला हुआ है जो सी और एप्सिलॉन इनको रिलेट कर रहा है, तो उस बीटा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग अगर जेड नॉट की वैल्यू यहाँ हो, ये वैल्यू हो, पार्टिकल को यहाँ से रिलीज करे तो पार्टिकल ओरिजिन पे पहुँच जाएगा। दूसरे में ये है कि बीटा की वैल्यू वन बाई फोर पे पार्टिकल ओरिजिन पे पहुँच जाएगा, बीटा की value one by four particle Z बराबर जेड नॉट पे वापस रिटर्न हो जाएगा, मतलब ओरिजिन पे नहीं पहुंचेगा। और अगले में बीटा की वैल्यू वन के करस्पॉन्डिंग जेड की कोई भी वैल्यू जो ग्रेटर देन जीरो है उसके करस्पॉन्डिंग ओरिजिन पे पहुँच जाएगा। तो ये चार ऑप्शन है। तो देखते हैं पहले यहाँ पे बीटा की वैल्यू वन बाई फोर लेके ही चेक कर लेते हैं, स्टार्ट कर लेते हैं। तो बीटा की वैल्यू अगर हम वन बाई फोर ले लें, तीन ऑप्शन में वही है, तो यहाँ से हम सी और बाकी वैल्यूज को रिलेट कर सकते हैं। तो सी की वैल्यू आ जाएगी Q sigma by eight epsilon naught. तो सी की value Q sigma by eight epsilon naught लेनी है और इसको यूज करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो इसको तो एक बार हटाते हैं और फिर देखते हैं इस पार्ट में कि डिस्क था, जेड एक्सिस वर्टिकल ले लें तो जेड नॉट इस वाली पोजीशन से रिलीज कर दिया। रिलीज किया, वो फोर्स जो लग रहा था एक्स्ट्रा वो C K cap minus downward लग रहा था, तो फोर्स की वैल्यू है सी के बराबर। एक पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स अपवर्ड लग रहा है, तो पार्टिकल क्या करेगा, इस फोर्स की वजह से आना चाहेगा, वो रिपेल करना स्टार्ट कर देगा। तो ओरिजिन तक पहुंचाना है अगर इसको, तो हमें बोलना है कि यहाँ से चलता हुआ है, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो या जीरो से ज्यादा हो जाए। तो वर्क एनर्जी थ्योरम लगा रहे हैं, total work done equals to change in kinetic energy. Work एक तो फोर्स एफ करेगा, तो ये कांस्टेंट फोर्स है तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हैं, ओरिजिन तक पहुँचा रहे हैं, तो C into Z plus electrostatic force का वर्क लिख सकते हैं minus times change in potential energy, और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा change in potential into charge. Kinetic energy final कुछ होगी, इनिशियल जीरो थी, और अगर ओरिजिन तक पहुँचना है तो ये वैल्यू जीरो या जीरो से ज्यादा हो, ठीक। अब सी की वैल्यू आई थी sigma Q by eight epsilon naught, electric field into charge की जैसे ये टर्म था, minus Q potential difference. Final potential जब यहाँ पे पहुंचेगा तो z की वैल्यू जीरो रख देते हैं, z की वैल्यू जीरो रख दी तो sigma by two epsilon naught R रह गया ये, तो sigma by two epsilon naught R. Final potential minus initial potential, z को z ही रहने देते हैं, तो इनिशियल पोटेंशियल है sigma by two epsilon naught root of R square plus Z square minus Z, ये वैल्यू है, greater than equal to zero होना चाहिए। तो देखें sigma by two epsilon naught, sigma by two epsilon naught और क्यू तो सब में से कैंसिल कर दो, वहाँ पे एक जेड भी था तो वो रह गया z by four, z by four ये रह गया, माइनस माइनस अंदर गया, ये आर रह गया, माइनस माइनस प्लस, ये प्लस में आ जाएगा, plus R square plus Z square, minus plus और एक और minus, minus Z equals greater than equals to zero, ठीक है, ये रूट में था। तो ये रह गया R square plus Z square का रूट, और इनको इधर ले गए तो greater than equals to plus R, और ये रह गया थ्री बाई फोर माइनस का, इधर आके प्लस का three by four Z. Square कर देते हैं दोनों side, R square plus Z square greater than equals to R square plus nine by sixteen Z square plus twice of R into three by four Z, ठीक है। आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, जेड स्क्वायर ये भी इधर ले लिया, तो Z square sixteen minus nine और seven by sixteen Z square greater than और इक्वल्स टू, इधर रह गया three by two R Z, ठीक है। एक जेड कैंसिल हो गया और दूसरा यहाँ पे ये वैल्यू आ गई एट, तो जेड की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल्स टू एट थ्री ज़ा twenty four by seven R. अगर जेड की वैल्यू इससे ग्रेटर है, इक्वल है, तब तक ओरिजिन पे पहुंच रहा होगा। तो ये वैल्यू हमें ध्यान रखनी है, बाकी फिर देखते हैं। तो जेड की वैल्यू पहले मैं बोल रखा है कि twenty five by seven R, तो इससे ज्यादा ही है, ओरिजिन पे पहुंचेगा, सही है फर्स्ट। सेकंड में थ्री बाई सेवन आर पे ओरिजिन पे थ्री बाई सेवन इससे कम है, तो सेकंड वाला इनकरेक्ट है। थर्ड में बोल रखा है कि z की value r by root three, particle return back to z equal to z naught, मतलब ओरिजिन पे नहीं पहुंच पाएगा। तो इससे अगर कम है तो नहीं पहुंच पाएगा, तो यही है आर बाई रूट थ्री, तो ओरिजिन पे नहीं पहुंच पाएगा, पास में आते रिपल्शन फोर्स आएगा, वापस रिटर्न हो जाएगा। तो थर्ड भी करेक्ट है। फोर्थ बोल रखा है कि beta greater than zero and z greater than zero, particle always reach at origin. तो बीटा की ये वैल्यू अगर वन हो जाएगी तो यहां पे देखें इस वाले पार्ट में बीटा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन या इक्वल टू वन भी लेंगे तो ये वैल्यू फोर के बजाय टू रहेगा, वन बाई फोर के बजाय फोर टाइम्स कर दिया इसको। तो ये वैल्यू, इसकी वैल्यू एनर्जी, और इसको देखेंगे तो ये ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो मिलेगा, इसका मतलब ये पॉसिबल है फोर्थ वाला भी। तो इसलिए यहां पे फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ इसमें करेक्ट हो जाएंगे ट्वेल्थ वाले। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। एक डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट दे रखा है, वन स्लिट मीडियम टू के अंदर है और दूसरी जो स्लिट है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू, और अदर स्लिट जो है वो इंटरफेरेंस मीडियम अनदर मीडियम वन के अंदर दे रखी है। Refractive index N one N two equal नहीं है। Line joining of this two slit is perpendicular to the interference and the distance between the slits is d। कि ये जो मीडियम सेपरेट कर रहा है, लाइन ज्वाइनिंग इसके परपेंडिकुलर है, डी के बीच में सेपरेशन है। Slit widths are much smaller than d। ये जो स्लिट्स की विड्थ है इसको डी से कम कंसीडर करना, मतलब डिफ्रैक्शन नहीं कंसीडर करना है किसी तरह से। यहाँ पे एक मोनोक्रोमेटिक पैरेलल बीम जो है लाइट की इंसिडेंट हो रही है मीडियम वन से, ये शो की हुई है। और डिटेक्टर जो मीडियम टू में रखा हुआ है, लार्ज डिस्टेंस पे रखा हुआ है यहाँ पे, at angle theta from the line joining of them, इनको ज्वाइन करने वाले लाइन से थीटा एंगल पे, such that theta equal to the angle of refraction of beam। Theta जो है इस बीम का रिफ्रैक्शन एंगल भी है कि जब ये बीम बेंड होगी तो रिफ्रैक्शन एंगल बीटा दे रखा है। अब दे रखा है कि consider two approximation two approximately parallel rays from the slit receiving from detector. तो इसके करस्पॉन्डिंग बोला हुआ है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो यहाँ पे पहले हम बोल रखा है कि phase difference between two rays is independent of d, ये बोल रखा है। तो देखिए यहाँ से जो रेज आ रही है, ये अगर पैरेलल रेज आ रही है तो जब इस मीडियम पे इंसिडेंट होंगी तो आफ्टर रिफ्रैक्शन सारे बराबर एंगल पे डेविएट होंगी, पैरेलल ही निकलेंगे। और अगर मैं यहाँ पे वेव फ्रंट कंसीडर करूं हाइगन्स प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग, अगर ये वेव फ्रंट कंसीडर करूं तो ये वाले सारे पॉइंट सेम फेज में है। और जब इसके बाद भी जब ये पैरेलल निकल रहे हैं तो ये वाला अगर वेव फ्रंट कंसीडर करें तो इस वाले वेव फ्रंट का मतलब भी क्या होगा कि सारे पॉइंट सेम फेज में, तो ये सारे पॉइंट सेम फेज में ही ट्रेवल करते हुए जा रहे हैं, सेम फेज में ट्रेवल करते हुए गए तो मतलब इनिशियल फेज डिफरेंस, जब ये यहाँ से बेंड होंगी तो इनिशियल फेज डिफरेंस बिल्कुल जीरो है। फिर दूसरा ये जो रेज है आगे की ओर ट्रेवल करती हुई गई तो यहाँ पे इनके बीच में यहाँ पे जो पार्ट फेज डिफरेंस आएगा, पार्ट डिफरेंस आएगा d sine theta, initial ray incident हो रही है उसके करस्पॉन्डिंग, बाद में ऊपर वाली रे जो है इसी लाइन में चलती जा रही है तो बाद का भी पार्ट डिफरेंस d sine theta, तो बाद में कोई पार्ट डिफरेंस रहेगा नहीं, ज्योमेट्रिकल पार्ट डिफरेंस भी जीरो है। तो शुरुआत में रिफ्रैक्शन की वजह से जो पार्ट डिफरेंस आता वो भी नहीं है, बाद में जब मीडियम के अंदर ट्रेवल करती हुई जा रही है तो ये ज्योमेट्रिकल पार्ट डिफरेंस भी जीरो है। इसका मतलब यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, सेंट्रल मैक्सिमम मिलेगा, क्योंकि जो भी दो रे यहाँ से पहुँच रही होंगी उनके बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं है। तो पहला यही है कि the phase difference between the two rays is independent of d, तो डी की वैल्यू कुछ भी हो इंडिपेंडेंट है। The two rays interference constructively at the detector, सही है, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। The phase difference between two rays depends on N1 but not N2, तो ये इंडिपेंडेंट है, पूरी तरह से फेज डिफरेंस जीरो है। Phase difference between rays vanish only when the certain value of d, तो वो हमेशा ही जीरो है, सर्टेन वैल्यूज नहीं, तो फर्स्ट और सेकंड इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं।
सेक्शन थ्री सेक्शन थ्री में इस क्वेश्चन पे आते हैं कि जब लाइट वेवलेंथ इंसिडेंट हो रही है किसी मेटेलिक सरफेस पे, मिनिमम पोटेंशियल डिफरेंस स्टॉप करने के लिए सिक्स वोल्ट यहाँ पे चाहिए। तो कंसीडर कर लेते हैं कि लाइट की wavelength S C by lambda, इतनी एनर्जी की लाइट आ रही थी, work function five plus six electron volt, stopping potential six था तो सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बजाय बराबर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम बोल सकते हैं। अब इसका पोटेंशियल ड्रॉप हो गया जब वेवलेंथ वन फोर टाइम्स हो गई, तो H C by four lambda equals to five plus, अब ये स्टॉपिंग पोटेंशियल जीरो पॉइंट सिक्स, तो zero point six E V naught, ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। अब इन दोनों से हमें वैल्यू कैलकुलेट करनी है फाइव की और एच सी मतलब वेवलेंथ की। एच सी की वैल्यू दे रखी है one point two four into ten power minus six, तो एक बार दोनों का रेशियो ले लेते हैं। रेशियो ले लेंगे तो उस साइड रह जाएगा four equals to five plus six divide by five plus zero point six, तो फोर फाइव थ्री फाइव और सिक्स माइनस टू पॉइंट फोर, तो फाइव की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे two point three point six by three, one point two. तो वर्क फंक्शन की वैल्यू है वन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये और ये ऑप्शन दिख रहा है। अब वेवलेंथ कैलकुलेट करें तो वेवलेंथ के लिए यहाँ पे इसको लिख देते हैं work function one point two electron volt plus six, तो सेवन पॉइंट टू ये है बारह हजार चार सौ electron volt angstrom divide by wavelength lambda equals to seven point two electron volt. तो लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी बारह हजार चार सौ डिवाइड बाय सेवन पॉइंट two angstrom के अंदर। अब सेवन पॉइंट टू से डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू वन पॉइंट कुछ ही आएगी, तो approximate one point two into ten power minus seven first हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एक वायर का एरिया स्क्रू गेज से मेजर कर रहे हैं, पिच दे रखा है उसका 0.5 mm और सर्कुलर स्केल में 100 डिवीजन है और वन फुल रोटेशन में मेन स्केल पे शिफ्ट हो रहा है दो डिवीजन, ठीक है। तो अगर 100 डिवीजन में दो डिवीजन शिफ्ट हो रहा है, इसका मतलब 1 mm शिफ्ट हो गया, 0.5 पिच लेंथ था। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये वैल्यू आ गई कि जो सर्कुलर स्केल है मतलब 100 नंबर ऑफ डिवीजन्स और 1 mm शिफ्ट हो रहा है वो, तो 1 mm शिफ्ट होने का मतलब उसका लीस्ट काउंट आ गया 0.01 mm के बराबर। तो ये स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट है और इस स्क्रू गेज से फिर कुछ रीडिंग्स ली हुई है। पहले बोल रखा है कि दोनों आर्म टच हो रही है तो जीरो डिवीजन मेन स्केल का, तो जीरो इंटू पॉइंट फाइव, ये तो रीडिंग जीरो हो गई, इंटू फोर सर्कुलर स्केल की रीडिंग, तो इंटू फोर टाइम्स हो गए, तो ये आ गया zero point zero four M M. इसको हम जीरो एरर बोल सकते हैं। अब जब वायर में फोर डिवीजन है तो उस टाइम पर पहले अटेम्प्ट में फोर डिवीजन आए मेन स्केल में, तो फोर डिवीजन के करस्पॉन्डिंग आ गई ये value two M M, four into least count main scale, और ट्वेंटी डिवीजन के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू आ गई zero point two zero M M. फिर दूसरी बार ये फिर से टू एम एम आई दूसरे रीडिंग के टाइम पर, सिक्सटीन डिवीजन मतलब zero point one six M M आ गई, ठीक है। तो इसके करस्पॉन्डिंग हम क्या बोल सकते हैं कि जो दोनों लेंथ है, पहली लेंथ हो गई two point two zero M M, दूसरी लेंथ है two point one six M M. Average value हम निकालें इसकी तो एवरेज वैल्यू हो गई two point one eight M M, ठीक। तो इसमें जो एरर आ जाएगी, फर्स्ट में एरर हो गई इसके करस्पॉन्डिंग zero point zero two M M, second वाले के करस्पॉन्डिंग एरर है zero point zero two M M. Average error लिखेंगे तो एवरेज एरर, एरर की वैल्यू हो गई इनका एवरेज zero point zero two M M के बराबर। तो इसका मतलब जो रीडिंग आ रही है वो है two point eight, two point one eight और प्लस माइनस zero point zero two error के साथ एम एम। लेकिन जीरो एरर पहले से था 0.04, तो जीरो एरर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये वैल्यू हो गई 2.14 प्लस माइनस 0.02 mm के बराबर। तो ये अपना ऑप्शन हो जाएगा इसके करस्पॉन्डिंग थर्ड। तो ये वैल्यू आ गई, आगे एरिया है, एरिया इसी से आएगा, रेडियस का half pi r square. Question next पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। 18 में दे रखा है कि मैग्नेटिक फील्ड यहां पर ओ पॉइंट पर कितना होगा इस वायर सेगमेंट की वजह से, एक्स वाई प्लेन में ये वायर सेगमेंट दे रखा है। तो यहाँ पे इसको अलग अलग पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, first second third fourth fifth part, पांच पार्ट की वजह से। तो पहले पार्ट की वजह से यहाँ पे कैलकुलेट करें तो ये वायर सेगमेंट हुआ, ये पॉइंट बिल्कुल सामने है और ये इधर वाला एंगल एल और एल लेंथ की वजह से 45। तो वायर सेगमेंट की वजह से हम मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं mu naught I upon four pi r, R की वैल्यू है perpendicular distance L, sine alpha मतलब एक साइड वाला एंगल कितना बना रहा है जीरो, प्लस साइन बीटा वो 45 बना रहा है तो वन बाई रूट टू। ये डायरेक्शन आएगी इस वायर की वजह से इनसाइड, और इनसाइड मतलब यहाँ पे ये एक्स वाई प्लेन है तो माइनस के कैप हो गया, माइनस के कैप ये इधर रखा था। इस वाले आर्क की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बोल सकते हैं mu naught I by two R का हाफ पार्ट, और वही इसकी वजह से डायरेक्शन भी वही माइनस के कैप है। इस पार्ट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा mu naught I by two R, radius है इसकी एल बाई फोर, लेकिन उसका वन फोर्थ पार्ट है into one by four minus k cap. ये मैग्नेटिक फील्ड होगा। इन सबको ऐड कर दें तो magnetic field mu naught I by L सब में से कॉमन ले लेते हैं, माइनस के कैप भी कॉमन ले लेते हैं। तो एल कॉमन लेने पर इसमें रह गया four pi by root two, तो one upon four root two pi.
इसके अंदर रह गया वन बाई टू से ये वन बाई टू कैंसिल कर दो, बाई टू रह जाएगा, तो plus one by two. One by four one by four cancel कर दो, यहाँ पे भी वन बाई टू रह जाएगा, वन बाई टू, और डायरेक्शन वाइज माइनस की कैप है। तो ये यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा। तो ये ऑप्शन देखें, अगर ये वैल्यू वन हो गई तो ये थर्ड ऑप्शन अपना करेक्ट है, ठीक है। तो इसी के साथ अपना पेपर डिस्कशन कंप्लीट होता है। Thank you.